जब किसी का वक्त अच्छा चलता है ना, तो उसके साथ सब कुछ अच्छा होता है। दोस्तों, Sunny deol की एक और मूवी का अनाउंसमेंट हो गया है। gadar 2 एक प्रो नेशनलिस्ट मूवी के बाद अब आने वाला है उनका एक और मूवी, जो कि गदर, जिन लोगों ने नहीं देखा, ये जो जेंजी बनते हैं, ये लोगों ने गदर नहीं देखा, उनके लिए वो जो उस टाइम पे हमारे देश में जो हालात हुई थी जब देश का बंटवारा हुआ था 1947, पंजाब का एक फेमस नोवेल है Lahore 1947, उसी पर ही ये मूवी बनने वाला है। एंड ये जनरेशन को एक बहुत तगड़ा मैसेज देने के लिए मूवी बना रहे हैं। एंड Sunny deol को साइन किया है Aamir Khan के प्रोडक्शन हाउस में, और इसमें कमबैक कर रहे हैं Rajkumar Santoshi, जिन्होंने बहुत सारे आइकॉनिक मूवीज़ दिए हैं Sunny deol के साथ। अब वो अपना कमबैक कर रहे हैं with his hit machine Sunny Deol. और Sunny deol ने ये जो पठान वठान है सबका रिकॉर्ड तोड़ के अभी नंबर 2 पे चल रहे हैं Sunny deol, नंबर 1 पे चल रहे हैं जवान यानी कि शाहरुख खान। बट सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये था कि जो gadar 2 मूवी है इसके साथ बहुत हेट था, बहुत नफरत जुड़ी हुई थी। एंड ये मूवी सिर्फ एक ही लैंग्वेज में आया था एंड लोगों ने बहुत ज़्यादा इस मूवी को दबाने की कोशिश की, बहुत कम स्क्रीन्स दिए गए इस मूवी को। एंड उसमें भी इस मूवी ने परफॉर्म करके लोग ट्रक में, क्रेन में बैठ बैठ के दूर दूर तक जाकर ये मूवी को देखा। एंड ये मूवी को पार्लियामेंट में भी दिखाया गया। तो ये मूवी जो है वो मतलब Lahore 1947 एक प्रोपागेंडा मूवी बस नहीं होना चाहिए। प्रोपागेंडा मूवी का मतलब है कि Aamir Khan जहाँ है वहाँ प्रोपागेंडा होता ही है, आपको पता है। पीके मूवी देख लो, उसके बाद लाल सिंह चड्ढा में भी उन्होंने आतंकवादी बुरे नहीं होता ऐसा कुछ दिखाने की कोशिश की है। एंड बॉलीवुड का ये एक डार्क साइड भी है, क्योंकि अभी सब भूल चुके हैं कि बॉलीवुड का डार्क साइड क्या है। मैं आपको याद दिला दूँ, प्रभास ने जो मूवी बनाया था बाहुबली, जो साउथ को नॉर्थ से मिलाया जिस मूवी ने, और साउथ को रिस्पेक्ट और कल्चर को जो हमारा है वो सामने लाया, वो था बाहुबली। लेकिन उसके बाद अब प्रभास को देखो, बॉलीवुड ने उसको इतना बर्बाद कर दिया कि आज प्रभास का कोई पिक्चर चल भी नहीं पा रहा है। इवन उसका जो मूवी आने वाला है सलार, उसके लिए भी हेट है। तो कहने का मतलब ये है कि दोस्तों, बस ये कोई प्रोपागेंडा मूवी नहीं होना चाहिए, क्योंकि इस मूवी जो है वो नोवेल है, उसमें जो चीज़ें हैं वो यहाँ के लोगों के लिए सही नहीं है, यहाँ के लोग उस चीज़ को पसंद नहीं करेंगे। सो इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि बस ये प्रोपागेंडा मूवी ना हो। अगर ये प्रोपागेंडा मूवी नहीं है और Gadar type pro nationalist movie है, then भाई ये पठान, जवान, डंकी वंकी सबका रिकॉर्ड तोड़ के ये मूवी नंबर 1 बन जाएगा, क्योंकि इसमें कंटेंट के लिए आ गए हैं Aamir Khan, जो कि आपको पता है नेक्स्ट लेवल में मार्केटिंग करते हैं। दंगल का रिकॉर्ड अभी भी नहीं तोड़ पाया कोई भी, जो चाइना में रिकॉर्ड सेट है दंगल का, वो कोई भी नहीं तोड़ पाया है। आज के वीडियो में इतना ही। कुछ नया अपडेट आता है तो आपको शेयर करूंगा, एंड इसी तरीके के अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।